देखे गाइस इसने कितनी तेज फायर किया और यहां पीछे के दरब आप देख सकते हो इसने छेदी कर दिया है तो हेलो फ्रेंट्स वेलकाम बैक टो अनगर वीडियो तो गैस आज की वीडियो में हम एक दिवाली के लिए गन बनाएंगे और गैस वो गन हम बनाएंगे कुछ इस तरह के लाइटर से तो गैस आप देख सकते हो यह सभी जगा पर इसली अवेलेबल हो जाता है तो गैस यह गन को बनाने में और इस्तमाल करने में कुछ हमें साउधानी भी बरतनी पड़ेगी तो गैस मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस वीडियो को प्लीस आप एंड तक ज़रू देखना तो गैस अब चलते इसकी मेकिंग की तरफ लेट्स मेक इट तो गैस यह गन को बनाने के लिए ज़रूरत पड़ेगी सबसे पहले हमको कुछ इस तरह के लाइटर की तो उसके बाद गैस मैंने पैंसिल लिये और उस पैंसिल को मैं पीछे के दरब से कुछ इस तरह से आरी की मदद से कट कर लेता हूँ तो देखें गाइस मैंने आरी की मतसे कुछ इस तरह से इसे कट कर लिया है तो आप मैंने एक blade लिया है और हमारे जो pencil का टुकड़ा था उसकी एक side को मैंने कुछ इस तरह से निकाल लिया है इसके बाद गाइस मैंने एक लोहे का pipe लिया है आप देख सकते हो ये खोकला है अंदर से तो आपको ये कुछ इस तरह का खोकला पाइप ले लेना है ये थोड़ा छोटा है पर आप इसकी जगा थोड़ा से बड़ा भी यूज़ कर सकते हो तो आप गैस मैंने एक अलॉमिनम फॉइल लिये और उसका थोड़ा से तुगड़ा कुछ इस तरह से रॉल करने के बाद हमारा जो पाइप है उसके अंदर कुछ इस तरह से एक साइट से डाल दिया है और अगरबत्ती लिये फ्रेंड्स मैंने और उस अगरबत्ती की मत से उस लेनी प्रेशर के कारण तो गाइस अब देख सकते हो यह इसमें एकदम बढ़िया से फस चुकी है तो गाइस अब देख सकते हो यह एक तरफ से खुला है और एक तरफ से पूरा बंद है और हमने जो पहले पैंसिल का टुकड़ा काटा था उसके उपर आपको सूपर पैट देता हूं और उसके उपर सूपर लू लगा देता हूं उससे एकदम बढ़िया से कड़क यहां पर यह चिपक जाएगा तो देखेगा से हमारी लाइटर गन बनकर रेडी हो चुकी है अब इसको कैसे चलाएंगे मैं आपको आगे बताता हूं तो आपको एक भरीवी माचीस ले लेना है और उसके अंदर से आपको माचीस की तीली को एक निकाल लेना है फिर चुग्ये की मज़से कुछ इस तरह से इसका जो मसाला है उसको आपको इसका अगज़ पर निकाल लेना है तो फटा फट समय माचीस की तीलीों का मसाला इसके उपर निकाल लेता हू फिर इसके बाद guys मैं sale की मदश से इसके उपर कुछ इस तरह से roll कर लेता हूँ जिससे एकदम ये powder form में आ जाएगा तो बस अब आपको ये मसाले को हमारे lighter के pipe के अंदर कुछ इस तरह से भर लेना है तो guys मैं check कर लेता हूँ ये कितना भर चुका है तो इतना भोत है यहाँ से आग लग जाएगी तो ये process कर लिया है guys अब इसका pressure अंदर बने उसके लिए मैं यहाँ पर आगे की तरफ से एक कागच के तुकड़े को कुछ इस तरह से मोड रहा हूँ तो इस कागच के तुकड़े को बड़ी आसे में शेप में ले आया हूँ अब ये कागच के तुकड़े को guys में आगे की तरफ से हमारे pipe के अंदर कुछ इस तरह से डाल देता हूँ तो guys ये ना ही जादा ढिला और ना ही जादा tight होना चाहिए तो गैसे नॉर्मली अंदर गुषना चाहिए तो आप हमारी gun load हो चुकी है तो आपको इसके साथ कुछ इस तरह से हाथों में इससे पकड़ लेना है तो आप मैं कुछ नहीं बोलता हूँ अब आप इसका कमाल देखिए देखे गाई इसने हमारे पीछे seat up की बारा बजा दिये पीछे यहाँ पर इसने haul कर दिया है तो मैं अभी आपसे request करता हूँ कि आप भी इसे किसी की तरह मूँ करके ना fire करें आप इसको खाली जगापर ही fire करें तो same process करके मैंने एक और बार इसे reload कर लिए तो एक और बार इसको चला के देखते है तो इसको normal तो हमने बहुत चला ली अब इसके अंदर हमें एक bullet भी डाल के check करते है तो मैंने अगरबती को कुछ इस तरह से पीछे से cut कर लिया है और इसको bullet के तोर पे मैंने इसके आगे load कर दिया है तो आप देखते हैं guys हमारा सामने जो target है उसको ये कैसे hit करती है तो guys slow motion में देखते हैं कि इसने कैसे hit करा हमारे target को तो देखे guys ही कितनी बड़ी आवक कर रही है और हमने बहुत ही सस्ते में इसे घर पर तयार किया है तो guys आपको ये धमाकेदर वीडियो कैसा लगा मुझे आप comment में ज़रूर बताना और guys आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को like कर देना और आपको आगे भी ऐसे धमाकेदर वीडियो देखना हो तो हमारे चैनल को subscribe करके bell notification all पे click कर लेना तो guys आज के लिए इतना ही बात